पांचवा स्तंभ जो हमारे बिजनेस को ग्रो करने में सपोर्ट करता है, जिसको हम कहेंगे SalesManagement. हर बिजनेस में सबसे ज्यादा जरूरी होता है उसका सेल्स जो है वो बढ़ता रहना चाहिए, क्योंकि सेल्स जो है वो बिजनेस के अंदर ऑलवेज रेवेन्यू जनरेट करने का काम करता है। तो Salesmanagement का मतलब क्या है वो हम देख लेते हैं। इंडिया के अंदर जितने भी लोग खरीदी करते हैं, ये खरीदी करने की फिलोसॉफी है जो इंडिया में लागू होती है। हर बंदा सबसे पहला क्या करेगा, बाइंग एटीट्यूड बनाएगा, फिर वो ट्रायल करेगा, फिर वो क्या करेगा, बिलीव करेगा, फिर परचेस करेगा, फिर रेकमेंड करेगा। ये हमारी खुद की पैटर्न है। हमें कुछ खरीदना हो तो हमारा पहला क्या होता है, मुझे गाड़ी लेनी है। फिर गाड़ी लेने के लिए जब हम निकलते हैं तो पहला काम क्या करते हैं, चलो ट्रायल कर लेते हैं। ट्रायल होने के बाद फिर क्या होता है कि उस गाड़ी को चलाने के टाइम पर हमें ऐसा महसूस होता है कि चलो ये अपने लिए कंफर्टेबल है, तो हम आगे बढ़ते हैं। फिर क्या होता है, परचेस। और परचेस करने के बाद अगर हमें अच्छी माइलेज मिले और अच्छा हमें चीजें वहां से प्रोवाइड हो, फिर हम अपने दोस्तों को, लोगों को क्या बोलते हैं, रेकमेंड करते हैं कि भाई आप भी ये गाड़ी ले सकते हो। बाहुबली सबने देखी, सबको रेकमेंड की, कितना रुपया मिला आपको, कितना मिला?
एक रुपया भी नहीं।
तो ये इंसान का नेचर है, उसको जो चीज अच्छी लगेगी वो लोगों को बताएगा, जो नहीं अच्छा लगे वो भी लोगों को बताएगा। ये नेचर है। अब हमें क्या करना है, हमें लोगों का जो सिस्टम है उसमें हमें अपनी कंपनी को और अपनी प्रोडक्ट को ऐड करना है। क्लियर? पहले के टाइम पर लोग नहाने के लिए साबुन नहीं लगाते थे, लोगों ने ऐड दिखा दिखा के दिखा दिखा के लोगों को साबुन से नहलाया। हैंड वॉश लोग पहले नहीं करते थे, अभी बता बता के बता बता के ये होता है वो होता है, लोगों को करवा दिया। मतलब कहने का ये है, लोगों की आदत में आपको अपनी प्रोडक्ट को ऐड कर देना है, आपके बगैर लोगों को नहीं चले। ये, ये पूरी प्रोसेस है सेल्स की। अब आगे अपने बात करते हैं कि इसको और सेटअप करने के लिए क्या करना है। Why customer don't buy for you, लोग क्यों आपसे नहीं खरीदते हैं? तो लोग आपसे इसलिए नहीं खरीदते हैं जिसका सबसे पहला कारण है they are not aware for your product. उसको पता ही नहीं है कि आपके पास कुछ है। और कई लोग समाज में एक लोग के साथ जब इकट्ठा होते हैं तो पता चलता है, અલ્યા તમે પણ આ બનાવો છો, હું તો હોતો હતો, તમે હમણાં મળ્યા મને। इसका मतलब आपने मार्केट में अवेयरनेस दिया ही नहीं है कि आप बनाते क्या हो, आप करते क्या हो। आप बहुत बड़े छुपे रुस्तम हो, आप क्या करते हो आपको ही पता है, किसी और को पता ही नहीं। तो ये गलत चीज है। सेल्स करना है, मार्केटिंग में आना है, फील्ड में आना है, तो आपको दो चीजों की डिग्री हासिल करनी पड़ेगी। कौन सी? एक आपको बनना पड़ेगा बेशरम, क्या बनना पड़ेगा?
बेशरम।
और दूसरी डिग्री आपको थोड़ा हरामी भी बनना पड़ेगा। क्या बनना पड़ेगा?
हराम।
हरामी।
सोच रहे होगे क्यों? क्योंकि कई बार हमें सेल्स मिल सकता होता है या अपॉर्चुनिटी होती है, लेकिन ये दो चीज़ें अपने अंदर नहीं होती है ना, हम अपने आप को कई बार लोगों के बीच में प्रेजेंट करते ही नहीं है, हम डरते हैं। तीन बार हुआ, तीन सेशन हुआ, कितने लोगों ने एक दूसरे का नंबर एक्सचेंज किया और कितने लोगों ने एक दूसरे को कार्ड दिया? बहुत बढ़िया, अभी भी कुछ लोगों ने नहीं किया, तीन सेशन हो गए। तो जिन्होंने किया इनके पास ये डिग्री है, जिन्होंने नहीं किया उनके पास अभी भी नहीं है। हासिल कर लो, फायदे में रहोगे, बराबर। आगे बात करते हैं। दूसरा चीज होता है they don't understand benefit for your product. Product के बारे में तो पता है, आप बनाते हो ये भी पता है, लेकिन उनको ये नहीं पता है कि उससे उनको क्या फायदा है। और इंसान की फितरत है, जब तक फायदा नहीं दिखेगा तब तक वो इन्वॉल्व होगा नहीं, एंटर होगा नहीं, तो उसको बेनिफिट दिखाने पड़ेंगे। थर्ड चीज जो होती है, लोग हमें से नहीं खरीदते हैं, they don't feel your product has, कि जो प्रोडक्ट आप उसको खरीद कर दोगे या जो प्रोडक्ट वो आपकी खरीदेगा उससे उसकी वैल्यू क्रिएट होगी, ऐसा उसको महसूस नहीं होता है। उसको क्या लगता है, ये लेगे तब भी चलेगा, नहीं लेगे तब भी। देखना अधिकतर बात जब आप मीटिंग में बैठते हो, एप्पल का फोन जिसका भी होगा वो जेब में नहीं रखेगा, वो बाहर रखता है। जिसके पास भी मर्सिडीज हो, बीएमडब्ल्यू हो, ओडी हो या एक अच्छे लेवल की गाड़ी हो, वो चाबी जेब में नहीं रखता है, वो बाहर रखता है। वो दिखाता है अपना स्टेटस के सामने वाले बंदे को ये फील हो कि इस चीजों की ऑनरशिप मेरी है। घमंड नहीं बोल सकते हैं, लेकिन ये एक स्टेटस सिंबल बोल सकते हैं कि आपकी प्रोडक्ट को लेकर सामने वाला ये महसूस करता है, ये सवाल है। क्या उसको ये महसूस होता है कि नहीं ये भी मेरा एक स्टेटस सिंबल है? और ये नहीं होता है ना, इसलिए लोग लेते नहीं है। जानते हैं, पहचानते हैं, आपको मिलते हैं, लेकिन आपसे खरीदते नहीं है। फिर चौथी चीज ऐसी होती है जिससे लोग अपने से खरीदते नहीं हैं, they don't see how your product meet their needs. उसकी जो रिक्वायरमेंट है या उसकी जो नीड है उसको फुलफिल हम नहीं कर पाते हैं। तो हमारी प्रोडक्ट उसकी नीड के इर्द गिर्द होती है, लेकिन उसकी जरूरत पूरी नहीं कर पाती, तब वो नहीं खरीदता है। फिर पांचवा ऐसा रीजन निकल कर आता है, योर प्रोडक्ट इज नॉट, कि सब कुछ पता होने के बावजूद या सब कुछ क्लियर हो जाने के बावजूद भी उसको क्या फीलिंग होता है कि मैं लूं, लेकिन लूं किस काम से और किस चीज से लूं, वो वाला उसको महसूस होना शुरू होता है, तब वो नहीं लेता है। तो ये कुछ ऐसे रीजन है जो रीजन मैंने आप लोगों के बीच में शेयर किए, जिसके कारण आपकी प्रोडक्ट जो है वो मार्केट में अवेलेबल है, लेकिन फिर भी लोग लेते।
नहीं है। अब हम आगे बात करते हैं कि अब ये कस्टमर को अगर हमें ये देना है तो हमें जानना पड़ेगा मार्केट में कितने तरीके के कस्टमर अवेलेबल है। तो मार्केट में भाई साहब चार तरीके के कस्टमर होते हैं। अब तक हम सबको एक ही समझ रहे थे, लेकिन ये चार कैटेगरी है। पहली कौन सी है? कुछ कस्टमर आपके की है, कुछ कस्टमर आपके लॉयल है, कुछ कस्टमर आपके ट्रायल जूमर है और कुछ कस्टमर आपके डायरेक्ट है। समझते हैं इनकी डेफिनेशन कैसे। सबसे पहले जो कस्टमर होते हैं वो की कस्टमर होते हैं। की कस्टमर का मतलब इनका लिस्ट बनाओ बकायदा, जो आपके की कस्टमर है। आपको अपने बिजनेस में इन लोगों का क्या बनाना है, लिस्ट बनाना है, और वो लिस्ट बनाकर शेयर करो आपकी टीम के साथ कि भाई ये हमारे की कस्टमर है, इनको प्रॉपर ढंग से टैकल करना, इनको टैकल करने में कोई भी तरीके की गलती होनी नहीं चाहिए, मैं हूं या नहीं हूं, बराबर, वो उनको बताना है। फिर क्या करना है, उनको ऑलवेज हमें ऐसा इंपॉर्टेंट और स्पेशल फील करवाना जब वो अपने पास आते हैं, तो उनको वो महसूस करवाना है कि आप हमारे लिए प्रीमियम है। फिर हमें क्या करना है, एक अच्छे लेवल का रिलेशनशिप बिल्ड करना है कि जब भी वो अपने वहां आए या अपनी प्रोडक्ट को लेकर बात करे तो हमारा नाम उसकी जुबान पर आना चाहिए। क्लियर? आपके साथ ऐसा बहुत सारे लोग करते हैं, आप कितनों के साथ करते हो ये चीज है। आप किसी के लिए की कस्टमर हो, आपके कस्टमर को पता है कि वो आपके की कस्टमर है, क्योंकि हमने कभी बताया ही नहीं है कि आप मेरे लिए वैल्यूएबल हो। और इसलिए बहुत सारी कंपनियों में हम विजन मिशन लॉन्चिंग करते हैं, इन लोगों को बुलाते हैं, इनका मान सम्मान करते हैं और इनको बोलते हैं कि पांच साल में हम यहां जाने वाले, अब आपका सपोर्ट चाहिए सर, और वो देते हैं और वो फिर से कनेक्ट होते हैं हमसे लंबे रेस के लिए। नेक्स्ट हमें क्या करना रहेगा, ये ऑलवेज ध्यान रखना है, our brand ambassador and our unpaid salesman है ये। ये कस्टमर आपके ब्रांड एम्बेसडर है और बिना पैसे लिए आपके लिए सेल्स का काम करने वाले हैं और करते हैं, सही है। तो इसका कोई रिवॉर्ड तो इनको जाना चाहिए ना, वो आपको डिसाइड करना है कि आपको उनको क्या देने की जरूरत है, वो आप प्लान करो। सेकंड कस्टमर जो यहां पर आते हैं जिसको हम कहेंगे लॉयल कस्टमर, इनकी डेफिनेशन कुछ ऐसी होती है, ये सिम्टम्स होते हैं। पहला क्या होता है, they will always find you, जब भी आएंगे आपको ढूंढेंगे, आपको याद करेंगे और आपके पास आकर रुकेंगे। ये कस्टमर का माइंडसेट क्या होता है, they will not take interest in your team, आपकी टीम में वो जरा भी इंटरेस्ट नहीं लेंगे, वो आपको ही पकड़ेंगे और आपको ही याद करेंगे और आपसे ही खरीदेंगे। क्यों? क्योंकि उसको आप भागे, इसलिए फिर क्या करना है, invite them a special time. उनको उस टाइम पर बुलाओ जिस टाइम पर आपके पास टाइम हो। आप गड़बड़ी में हो और वो आ गए, वो चले गए तो वो खरीदेंगे नहीं, क्या बोलेंगे, नेक्स्ट टाइम आएंगे। कब? जब आप फ्री होगे तब। फिर क्या करना रहेगा, अटेंड करना है हमें पर्सनली और वो भी टीम के साथ। और फिर क्या करना है, हमारे टीम मेंबर को प्रमोट करना है। कई लोगों को ये प्रॉब्लम होता है, कुछ कस्टमर मेरे से जुड़े हैं, वो ऑलवेज मेरी रिक्वायरमेंट रखते हैं, मुझे छोड़ते ही नहीं है। होता है? तो इसका सॉल्यूशन क्या है, पहले तो लिस्ट बनाओ, इन लोगों को मिलो, इन लोगों को मिलने के टाइम पर अपने सीनियर बंदे को अपने साथ रखो, उसको उनके सामने प्रमोट करो, और नेक्स्ट मीटिंग में जब वो आए तो वो प्रमोट किए हुए बंदे को आगे करो, आप उसके साथ रहो। You do I see, I do you see, you continue do, no need to see, ये करना है। क्लियर? फिर तीसरी कैटेगरी आती है, ये कैटेगरीज के अंदर हमें क्या करना है, they have strong bonding with you, always buy for you. आपके साथ उनका अच्छा बॉन्ड बिल्ड हो गया है तो वो ऑलवेज आपको ही पकड़ कर रखेंगे। लेकिन आपको तो रूटीन से फ्री होना है ना, तो किसी और को तो प्रमोट करना पड़ेगा, तब आप फ्री हो गए।